Hello students, good morning to all of you and also your happy family. Dear students, once time again I am AK Singh in front all of you for teach the next part of English grammar that name is passive voice of past continuous tense. अर्थात आज हम आपको एक बार फिर से पास्ट CONTINUOUS TENSE का PASSIVE VOICE पढ़ाने जा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले हमने आपको पास्ट इंडिफिनिट तक कंप्लीट पढ़ा दिया था। हाँ, कुछ लास्ट में रह गया था पास्ट इंडिफिनिट का, तो कोई विशेष बात नहीं है, अगर नेगेटिव हो, not, nobody, no one, none ऐसा वर्ड हो तो हम लोग नॉट को जोड़ते हैं। बाकी हमने लगभग सब पढ़ ही लिए थे। ठीक, अब हम लोग पढ़ेंगे पास्ट CONTINUOUS का, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपको हम बोलने का प्रयास करेंगे कि अगर आप पहली बार हमारी चैनल पर पढ़ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने जितने भी आपके आसपास फ्रेंड सर्किल में जितने भी दोस्त साथी जिस किसी भी तरह का रिलेशनल लोग होंगे उनसे बोल करके सब्सक्राइबर बढ़वा दीजिए, सब्सक्राइबर बढ़वा दीजिए। ठीक, हमको ही नहीं आपको भी ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, तो चलिए लेट्स स्टार्ट। हम लोग क्या करते हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताने का प्रयास करेंगे कि पास्ट CONTINUOUS TENSE का पहचान होता क्या है। हमने पहले ही आपको डिस्कस किया होगा कि दो, एक एक्टिव वॉइस, एक PASSIVE VOICE। एक्टिव वॉइस जिसमें कर्ता इंपॉर्टेंट हो, PASSIVE VOICE जिसमें कर्म इंपॉर्टेंट हो। तो जो भी टेंस का पार्ट हुआ वो एक्टिव वॉइस हुआ। तो पास्ट CONTINUOUS में एक्टिव वॉइस का पहचान ये होगा कि जिस अंग्रेजी वाक्य में सहायक क्रिया के रूप में लगा हो वाज या वेयर, जिस अंग्रेजी वाक्य में सहायक क्रिया के रूप में लगा हो वाज या वेयर और मुख्य क्रिया के साथ लगा हो आई एन जी, क्या लगा हो, आई एन जी। तो ऐसे वाक्यों को पास्ट CONTINUOUS TENSE में समझते हैं। Example, he was not reading, was या वेयर और प्लस क्रिया में आई एन जी। याद रखिए, कोई भी अनुवाद आप बनाते हैं तो आपको बस तीन फेज से गुजरना पड़ता है, आपको बस तीन फेज से गुजरना पड़ता है। तीन फेज मतलब क्या, एक आइडेंटिफिकेशन, पहचान, दूसरा हेल्पिंग वर्ब, सहायक क्रिया, उसके बाद तीसरा मेन वर्ब, मेन वर्ब मतलब कि मुख्य क्रिया। इसका यूज क्या हो सकता है, जैसे अभी हमने बताया, अगर हम पास्ट CONTINUOUS के या अनुवाद ही बनाते हैं तो ये तीन चीजें आपको जरूर होनी चाहिए। पहला, उसका आइडेंटिफिकेशन क्या है, I D E N T I F I, identification. तो हमने बताया कि जिसमें स-, खैर वॉइस है तो वॉइस में आइडेंटिफिकेशन दो ही वर्ड को देखकर पहचान पाएंगे, एक हेल्पिंग वर्ब और दूसरा मेन वर्ब। ये दो चीज आपको क्लियर कर लेना होगा कि सहायक क्रिया क्या है और मुख्य क्रिया क्या है। तो सहायक क्रिया जो भी वर्ड होते हैं, जैसे was, were, is, am, are, has, have, do, does, did, shall, will, can, could, may, might, ये सब सहायक क्रिया है। और मुख्य क्रिया, क्रिया का एक one, first form, second form, third form, fourth form, fifth form, जैसे रीडिंग हो गया, रीड्स हो गया, ये सब मुख्य क्रिया है। तो ये दो चीज़ के आधार पर तो बोलिए अब हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल, why were they, यहाँ मान लीजिए इरेज हो मिट गया है, why were they not watching the match, why were they not watching the match, वे लोग मैच क्यों नहीं देख रहे थे। अब बोले पहचान, पहचान में कोई दिक्कत, thank you. तो पास्ट CONTINUOUS TENSE के पहचान में आप क्लियर ये समझिए कि ऐसी स्थिति में सहायक क्रिया के रूप में रहेगा वाज या वेयर, और जब मुख्य क्रिया की बात आएगी तो ऐसी स्थिति में जब भी मुख्य क्रिया होगा वो अपने चौथे फॉर्म में होगा, अर्थात मुख्य क्रिया के साथ लगा रहेगा I N G. I N G के पीछे हम थोड़ा सा हिस्ट्री को पढ़ लेते हैं, हम पढ़े कि I N G लगता क्यों है। तो I N G अक्सर जारी काम को दिखाता है, और कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस में छिपाई हुआ है कंटिन्यूटी, कंटिन्यूअस में क्या छिपा हुआ है, कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी मतलब कि कंटिन्यू, कंटिन्यू मतलब कि जारी काम। तो जिस इसमें पढ़ते आ रहा है इसमें भी I N G रहेगा, वह दौड़ रहा है इसमें भी I N, जहां भी रहा रही हो गया I N G लगेगा। तो बोले इस बात सेटिस्फाइड है, चाहे एक्टिव की बात हो चाहे पैसिव की बात, बात हो, दोनों आपको क्लियर होते चलना चाहिए, क्योंकि टेंस और वॉइस दो अलग अलग नहीं है, एक ही सिक्के के दो पहलू है, अगर एक हेड है दूसरा टेल है, इसलिए टेल को पहचानने के लिए हेड की भी बारे में जानकारी होनी चाहिए और हेड को पहचानने के लिए टेल के भी बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो बोलिए यहाँ तक हो गया। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं rule of making trans PASSIVE VOICE। इसका PASSIVE VOICE बनाने का नियम कैसे हम बनाते हैं PASSIVE VOICE। तो हम पहला बात करते हैं स्ट्रक्चर फॉर अफर्मेटिव। आप इस बात को बाकायदा जानते, अच्छी तरह से जानते हैं कि अफर्मेटिव सेंटेंस का मतलब क्या होता है। तो अफर्मेटिव वैसा सेंटेंस जिसमें कर्ता इंपॉर्टेंट हो और इसमें किसी भी नॉट या प्रश्नवाचक शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। तो इसको हम बनाएंगे कैसे, देखते हैं। ये सेंटेंस है my mother was taking tea in the morning. ये देखिए सेंटेंस है, my mother was taking tea in the morning, मेरी माँ सुबह में चाय पी रही थी। तो इसको बनाना हमको PASSIVE VOICE, तो कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस स्ट्रक्चर को देखते हैं। सबसे पहले न्यू सब्जेक्ट। अब आप बता दीजिए क्या है इसमें नया कर्ता, तो नया कर्ता है टी। नया कर्ता क्या है? टी। हम सबसे पहले बिना किसी प्रॉब्लम का लिख लेंगे टी, उसके बाद सहायक क्रिया होगा। यही दिमाग में रखिए कि कर्ता के बाद सहायक क्रिया, लेकिन सहायक क्रिया क्या होगा पास्ट CONTINUOUS में, या तो वाज या तो वेयर। अब बात आती है कि हम क्या लिखें, वाज की वेयर, तो आप बताइए ना क्या लिखें, क्या होगा, क्या वाज, कैसे वाज होगा? ओ, क्योंकि यहाँ पर अनकाउंटेबल नाउन है। क्या है? अनकाउंटेबल। नाइस, भगवान आपको सद्बुद्धि दे, भगवान आपको भलाई करे, ठीक, सही बात। ये जो टी है उसको हम लोग गिन नहीं कर सकते हैं, इसलिए अनकाउंटेबल है, इसलिए टी के साथ जब भी होगा तो वाज होगा। क्या होगा? वाज। दूसरा बात, इसमें ये अफर्मेटिव है, कौन नहीं है। आगे देखते हैं, वाज या वेयर, उसके बाद बीइंग, क्या होगा? बीइंग। अब बीइंग का पुराना, पुराना रिलेशन ये समझिए कि जब भी सेंटेंस में क्रिया के साथ आईएनजी जुड़ा हो, क्या जुड़ा हो? वर्ब प्लस आईएनजी। जब भी सेंटेंस में क्रिया के साथ आईएनजी जुड़ा हो तो PASSIVE VOICE बनाते समय आप आईएनजी के लिए लिखिए बीइंग, और यह इसके बाद मुख्य क्रिया का तीसरा रूप। ठीक, हम मेन वर्ब के बारे में बताए थे कि सब्जी में नमक की तरह है। किसकी तरह? कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसके घर पर सब्जी बनता होगा नमक नहीं डाला जाता होगा, पड़ेगा ही पड़ेगा। ठीक, तो वही है अर्थात बीइंग। तो हम क्या लिखेंगे? टी वाज बीइंग। बोले यहाँ तक कोई दिक्कत? उसके बाद मुख्य क्रिया का तीसरा रूप, मुख्य क्रिया है टेक, तो टेक टुक टेकन, हम लिख देंगे टेकन। बोलिए टी वाज बीइंग टेकन। अब देखिए अदर वर्ड है, अदर वर्ड को आप चाहे तो लास्ट में भी लिख सकते हैं या चाहे तो बाई के पहले भी लिख सकते हैं। अर्थात हो जाएगा tea was being taken in the morning. और my mother है तो क्या लगता है कि my mother को चेंज कर दे? नहीं, ये एडजेक्टिव है, ये रहेगा ही रहेगा, इसलिए मॉर्निंग बाय my mother. अब बोलिए, बोलिए क्या दिक्कत है? आसान है कि नहीं है? अरे सर इतना आसान तो हम लोग कल्पना भी नहीं किए था, है। ठीक, my mother was taking tea. अब स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं, न्यू सब्जेक्ट वाज या were plus being plus V three plus other word plus by plus objective case. My mother का ऑब्जेक्टिव केस यही होगा। तो अब बोलिए बन जाएगा। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, यहाँ पर खुद लिखा हुआ है कि they were playing ball yesterday.
सेंटेंस लिखा हुआ है they were playing ball yesterday, तो यस्टरडे तो अदर वर्ड है भाई। देखिए इसमें ऑब्जेक्ट क्लियर होना चाहिए, नहीं तो आप फंस जाइएगा, नहीं तो आप फंस जाइएगा। आपको जाना है स्टडी करने के लिए, आप ले लिए हैं साइंस, अब पता नहीं कि कॉमन फिजिक्स का टीचर है तो आपको दिक्कत नहीं होगा क्या? जरूर होगा, ठीक। तो क्लियर पहले कीजिए कि हमको फिजिक्स का है क्लास, कि केमिस्ट्री के टीचर है कि बायो के टीचर हैं कि किसके टीचर, ये पहले कंफर्म कर लीजिए। तो ऑब्जेक्ट हमारा कंफर्म हो गया, क्या है? बॉल। अब आसान हो गया, बॉल वाज। अब आपके सामने एक क्वेश्चन हम रखते हैं, आप बताइए यहाँ पर वाज है और यहाँ पर वेयर, आप बताइए है या वेयर तो या सड़क के वाज कहाँ हो गया, कहाँ है? क्यों कि नया कर्ता दूसरा आ चुका है, एक वचन में है, ओके बहुत सही, यही सही डिफिनीशन है कि सर वहाँ पर कर्ता दे था बट यहाँ पर कर्ता बॉल है, और बॉल के साथ आधा हिंदुस्तान से अधिक लोग जानते हैं कि एक वचन होता है। क्या होता है? एक वचन, इसलिए बॉल वाज बीइंग होगा। क्या होगा? Ball was being, ball was being played yesterday by them. बोलिए आप, कोई दिक्कत? अर्थात ball was being played yesterday by them. तो अब तो समझ में आ जाएगा अफर्मेटिव, कोई दिक्कत? अपने अपने भगवान का कसम खा के बोलिएगा, अब कोई दिक्कत नहीं ना है, हंड्रेड परसेंट थैंक यू। जैसे मान लो को पूछे कि ही वाज रीडिंग स्टोरी, तो a story was being read by him, so simple हो जाएगा। चलिए हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं नेगेटिव स्ट्रक्चर के बारे में कि अगर यही दिया गया PASSIVE VOICE नेगेटिव हो तो हम क्या करेंगे। तो हम बोलते हैं कि नेगेटिव मतलब क्या? नेगेटिव आपके शर्ट के पॉकेट की तरह होता है। नेगेटिव क्या होता है? तो आपके शर्ट के पॉकेट की तरह होता है। पॉकेट का विशेषता क्या होता है? सब कुछ रेडी करके उसको अपने जगह पर रख देना होता है। पॉकेट का सबसे बड़ी विशेषता यही होता है कि उसको अपने जगह पर रख देना होता है। आप सोचिए, बहुत वीआईपी शर्ट बनवाते हैं, पॉकेट लगा दिया पीछे, कैसा लगेगा? पीछे चार गो पाँच गो मार कलम खोस लिए हैं, पैसा वैसा खोस लिए हैं, अब पीछे पूरा एकदम पैसा पैसा रख के जा रहे हैं, कैसा लगेगा? <laughs> हंड्रेड परसेंट आपको पागल सिद्ध करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। ठीक, तो नोट को हम क्या करेंगे, तो हमने यही स्ट्रक्चर में लिखा कि वाज या वेयर के बाद, बाकी स्ट्रक्चर से वाज या वेयर के बाद। जैसे हम एग्जाम्पल लिखते हैं, my sister was not cooking food at night, cooking food at night. बोलिए क्या सुना रहा है? यह है कि my sister was not cooking food at night. हमको बनाना है PASSIVE VOICE. तो क्या एट नाइट इसका ऑब्जेक्ट है? टाइम है भाई, रात को, टाइम टेबल, स्थान, कुछ भी हो, ये अदर वर्ड होता है, लास्ट में छोड़ दीजिए। क्या? तो फूड, भोजन। हम बनाएंगे सबसे पहले न्यू सब्जेक्ट फूड वाज, उसके बाद नॉट, उसके बाद आईएनजी के लिए being cooked. Food was not being cooked at night by my sister. बोलिए कोई दिक्कत है? हम एट नाइट को my sister के बाद में लिख सकते हैं। यहाँ पर भोजन पकाने के लिए हम 100% कुक का ही प्रयोग करेंगे। क्यों? हाँ, चाय पीने के लिए टेक का प्रयोग करेंगे, ड्रिंक का नहीं। क्यों? कि पानी पीना और चाय पीना में अंतर है। चाय पीना मतलब कि थोड़ा थोड़ा करके उसको पीना, और पानी मतलब लाओ और स्टार्ट हो जाओ। ठीक, आपको बहुत कम केसेस में पी-, पानी बिना पैसा का मिल जाएगा, बट चाय पूरा बाजार घूम जाइए बिना पैसा का चाय मिलने वाला नहीं है। ये चाय और पानी बहुत बड़ा परि-, परि-, डिफरेंस, डिफिनीशन है या डिफरेंस है। तो चाय के लिए हम टेक का प्रयोग करेंगे। उस तरह से भोजन के लिए कुक, आप नाम सुनेंगे कुकर, कुकर नाम सुने हैं ना? तो कुकर किससे बना है? कुक से बना है, अर्थात भोजन पकाने वाले आइटम के लिए कुक का प्रयोग करते हैं। तो food was so simple, my sister was not cooking food at night. इसका हिंदी है कि मेरी बहन रात में भोजन नहीं पका रही थी, मेरी बहन रात में भोजन नहीं पका रही थी। तो इसका हो जाएगा food was not being cooked, भोजन नहीं पकाया जा रहा था रात में बाय my sister, मेरे सिस्टर के द्वारा, अर्थात मेरी बहन के द्वारा रात में भोजन नहीं पकाया जा रहा था। बोलिए कोई दिक्कत? एक और example, students were not reading book in the class. ये सेंटेंस है students were not reading book in the class. तो इसका हो जाएगा, कर्ता हमारा हो गया बुक, एक वचन, इसलिए book was not being read. बस बुक वाज नॉट, यहाँ पर आ गया नॉट, यही हम बताने का प्रयास कर रहे हैं। Book was not being read by students in the class, अर्थात book was not being read by students in the class. बोलिए कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? तो आप बोलिए अफर्मेटिव नेगेटिव बन जाएगा। Thank you. अगर आप अच्छे विद्यार्थी होंगे तो किताब उठाएंगे, प्रैक्टिस बुक उठाएंगे और पूरा बना कर लेंगे जितना हमने आपको बताया। ठीक, चलिए अब हम लोग आते हैं धीरे ही धीरे सही लेकिन प्रश्नवाचक की दुनिया में। किसकी दुनिया में? देखिए थोड़ा सा नीचे एग्जाम्पल दिया हुआ, आप डाउट, डाउट में हो सकते हैं। सेंटेंस है कि none was watching the match, None was watching the match. आप कहेंगे सर यहाँ पर नॉट तो नहीं है, है या नॉट आ गया, यहाँ से गया, का उड़ क्या जाएगा, कोरोना वायरस है, कहीं से भी आ जाएगा, लॉकडाउन लगा तब पर भी आ जाएगा। नहीं, ये नॉट है, यहाँ है। नो वन में नो जो वर्ड है वो नेगेटिव वर्ड है। हमने बताया था कि नो वन हो, नन हो, नोबडी हो, ऐसा अगर वर्ड्स होते हैं तो उसके लिए नॉट का प्रयोग करते हैं। कब? जब हम PASSIVE VOICE को बनाते हैं तब। समझ आया? तो यही है कि none was watching the match. तो यहाँ पर देखिए आर्टिकल अगर द है तो आप भी मत छोड़िए, ये गलती कहीं मत कीजिएगा, है तो है। The match was not being watched. अब नो वन नोबडी ये सबको नहीं लिखा जाता है। तो अब तो बात समझ में आ गया होगा हम कहना क्या चाह रहे हैं। नोबडी वाज रीडिंग स्टोरी, तो story was not being read. Confirm? कोई दिक्कत? चलिए हम लोग आते हैं प्रश्न की दुनिया में। आप प्रश्नवाचक का मतलब बहुत पहले ही समझ चुके होंगे कि जिस सेंटेंस में या जिस वाक्य से किसी प्रश्न का बोध होता हो, जिस वाक्य से किसी प्रश्न का बोध होता हो उसको हम लोग बोलते हैं प्रश्नवाचक वाक्य। उसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? प्रश्नवाचक वाक्य। तो प्रश्नवाचक वाक्य का बनेगा कैसे, क्या? तो PASSIVE VOICE। तो अगर आप सकारात्मक समझ चुके हैं, नकारात्मक समझ चुके हैं, तो खुदा कसम आपको प्रश्नवाचक समझने में थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा। बस टेंस मालूम होना चाहिए। आप एक बार कोशिश कीजिएगा, पूरा टेंस को फिर से पढ़ लीजिएगा। भाई देखिए पढ़ाई आप जितना ही पढ़ेंगे आपको फ़ायदा होगा। पहले सरकार इस पर इनर्ट हो चुकी थी, नहीं सोचती थी, लेकिन अब सरकार भी सोच रही है। अब जहाँ तहाँ से वैकेंसी वैकेंसी निकल रहे हैं, सिलेक्शन बच्चों का हो रहा है, अब पढ़ाई को वैल्यू दिया जा रहा है। तो आप नेगेटिव मत होइए, हाँ आप पढ़िए और मन से पढ़िए, जिसे भी नॉलेज को कलेक्ट कीजिए। ओके, तो चलिए अगर हम इंटरोगेटिव की बात करें तो हम एक एग्जांपल लेकर डेफिनेशन समझाते हैं। जैसे एक sentence, why was he not helping her in the market. एकदम आराम से, घबराना नहीं है। ये सेंटेंस आपको लिखा हुआ लिखा हुआ है why was he not helping her in the market. अब हमको बनाना है इसका PASSIVE VOICE। क्या बनाना है? PASSIVE VOICE। तो PASSIVE VOICE के लिए जो एक्टिव है क्वेश्चन वर्ड का नियम, वही है PASSIVE VOICE के क्वेश्चन वर्ड का नियम। और सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड बिना कोई परिवर्तन किए लिख लेंगे वाई।
जैसा स्ट्रक्चर बोल रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन मार्क बोलिए, उसके बाद सेकेंड स्टेप जो है वो है क्वेश्चन वाज या वेयर। क्या है? वाज या वेयर। तो ये किसके हिसाब से चलेगा? तो थर्ड स्टेप कर्ता के हिसाब से चलेगा। कर्ता हमारा क्या है? हर है, हर का सब्जेक्ट सी होगा, हर का सब्जेक्ट क्या होगा? सी होगा। इसलिए why was she not being, why was she not being helped in the market. और करता ही है तो कर दीजिए बाय हिम, और अंतिम में लगा दीजिए प्रश्नवाचक। बोलिए क्या कोई दिक्कत है? Question word was a new subject plus not, new subject plus not, उसके बाद बीइंग लगा देना, उसके बाद क्रिया का तीसरा रूप, उसके बाद अदर वर्ड, उसके बाद plus objective case plus question. तो ये है इंटरोगेटिव का स्ट्रक्चर, कोई दिक्कत नहीं है भाई, आप परेशान है छुटिया का खामोखा यही परेशान है। कोई पूछते हैं कि when was Mahesh eating food, तो when was food being eaten by Mahesh, तो अब बन जाएगा। ये हम एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। वाई आर यू, अगर यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड नहीं है तो हम इसको हटा देंगे, सहायक क्रिया से स्टार्ट करेंगे। बोलिए अगर नॉट नहीं रहेगा तो नॉट को हटा देंगे। जैसे किसी को बोलना है कि भैया हमारे शर्ट से पॉकेट हटा दो, तो क्या किया जाएगा? पूरा शर्ट को फिर से तैयार करना पड़ेगा। ठीक है, उठाएगा अपन जो भी है व्यवस्था हटा के खत्म, या लगा दो तो अपना उठाएगा बस तो वहीं पर लगा देगा। यही है नॉट। नॉट का कोई विशेष यहाँ पर सेंटेंस में परिवर्तन के लिए इसका ज़्यादा जगह नहीं, ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, ये चुपचाप अपनी जगह पर रहता है। ठीक, अगर सिंपल वाक्य हो तो वाज वेयर के बाद, अगर प्रश्नवाचक हो तो कर्ता के बाद। बोलिए कोई दिक्कत? आसान है, है कि नहीं है? Why were you not doing your work every day, तो वाई वाज क्या हो जाएगा? Why was your work, why was your work not being done, एक बार में why was your work not being done every day by you, every day by you. तो अब बोलिए कोई दिक्कत? बन जाएगा इंटरोगेटिव। चलिए हम आपको एक सिंपल सिंगल इंटरोगेटिव बना के दिखा देते हैं, आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे हाँ, सहायक क्रिया शुरू में तो रहेगा ही रहेगा, ये कोई डाउट नहीं है। ठीक, जैसे Were they playing cricket those days. आप बताइए तो यहाँ पर हम those days की जगह this days लिख सकते हैं कि नहीं? तो आपको जवाब मिलेगा नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? क्योंकि जो वेयर है ये पास्ट को दिखाता है, बीते हुए समय को दिखाता है, और जो दीज है वो इन दिनों को दिखाता है, इसलिए यहाँ पर दीज नहीं, जब भी होगा तो क्या होगा? दोज होगा। क्या होगा? दोज. तो अब यही आपके सामने सेंटेंस है, were they playing cricket those days, क्या वे लोग उस समय गेंद खेल रहे थे, क्रिकेट खेल रहे थे? तो इसका हमको बनाना है PASSIVE VOICE। तो कुछ नहीं, सबसे पहले वाज या वेयर, लेकिन नया कर्ता को देखते हुए नया कर्ता क्या है? क्रिकेट। नया कर्ता क्या है? क्रिकेट। हम क्रिकेट से स्टार्ट करेंगे, अर्थात लिखेंगे क्रिकेट वाज बीइंग, ये लिखेंगे cricket was being, I N G है तो प्ले है तो प्ले का हो जाएगा played. Cricket was being played those days, those days किसके द्वारा? तो बाय देम। हमने आपको बताया था, चाहे तो आप बाय देम को छोड़ भी सकते हैं, कोई गलत नहीं है, लिख भी सकते हैं, कोई गलत नहीं है, ठीक। स्टूडेंट्स था, स्टूडेंट्स को भी आप छोड़ सकते हैं, बाय स्टूडेंट्स नहीं लिख सकते हैं, लेकिन लिख भी देंगे तो कोई गलत नहीं है, ठीक। अगर यहीं पर होता क्वेश्चन वर्ड, लेकिन थोड़ा सा हमने गलती बना दिया है, क्योंकि हमने क्रिकेट वाज लिखा है, ऐसे नहीं, वाज क्रिकेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Was cricket being, were they तो वाज क्रिकेट बीइंग प्लेड। अगर यहीं पर व्हाट है, वाई, यही मान लीजिए कुछ भी लगा हो, व्हाट लगा हो, व्हेन लगा हो, वेयर लगा हो, हाउ लगा हो, कुछ भी हो तो इसके पहले लिख देंगे, कोई चर्चा नहीं। अगर यहाँ पर दे के बाद नोट लगा है तो हम क्रिकेट के बाद नोट लगा देंगे, बाकी जस का तस। तो अब बोलिए प्रश्नवाचक बन जाएगा, बन जाएगा, कोई दिक्कत? हमने आपको सब क्लियर बता दिया, अफर्मेटिव का, नेगेटिव का, इंटरोगेटिव का। अभी एक दो और है, उसको भी ध्यान से सुनिएगा। एक ऐसा सेंटेंस जिसमें हु से प्रारंभ किया गया हो, जिसमें सेंटेंस किससे प्रारंभ किया गया हो? डब्ल्यू एच ओ हु से। तो जब हम पढ़ते हैं हु का PASSIVE VOICE, एक एग्जाम्पल, who was dancing in the class, ये आपका सेंटेंस है। Who was dancing in the class, वर्ग में कौन नाच रहा था? Who was dancing in the class. तो स्ट्रक्चर बोलता है सबसे पहले हु वाले के लिए बाय हूँ, सबसे पहले क्या लिख देना है? बाय हूँ, बोलिए बिना किसी प्रॉब्लम का बाय हूँ हो गया। उसके बाद बारी आती है सहायक क्रिया की। सहायक क्रिया who was dancing, लेकिन यहाँ पर इस सेंटेंस में कौन सा काम हो रहा है गलत है। डांसिंग क्या है? एक क्रिया है, लेकिन अकर्मक क्रिया है, और ऐसे सेंटेंस का PASSIVE VOICE नहीं बनेगा, इसे लिख लीजिए। ये तभी बन पाएगा जब वह क्या दिया गया और इसमें ऑब्जेक्ट मालूम हो। जैसे ये सेंटेंस, ये क्वेश्चन गलत, ये रहता who was singing a song in the class, अगर कहीं इस तरह से होता। अब इसमें ये ऑब्जेक्ट कंफर्म हो गया और ये सकर्मक क्रिया हो गया, इसलिए हो जाएगा हु का सबसे पहले लिखेंगे बाय हुम, हु का लिखेंगे बाय हुम, उसके बाद सहायक क्रिया वाज या वेयर। अब यही करता है, अगर ये नहीं रहेगा, सोचिए खूब आदमी भरा हुआ है, मत पूछिए कितना बार, मार बस ट्रक ई रिक्शा खूब भरा हुआ है, नाचने वाला नाचने वाली, मौसा का लड़का मौसी की लड़की, मार घर बाराती मार भरा हुआ है, पूरा एकदम खचा खच भरा हुआ, उनमें दुलावे न हो, उमन का दुलावे ना हो, तो सोचिए क्या होगा, वो कुछ और हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर जो ये सॉन्ग, ये ऑब्जेक्ट है, ये सेंटेंस का एक दुल्हा है। ठीक, इसलिए हम इसको जरूर लिखेंगे। तो ये सिंगुलर है, इसलिए by whom was, by whom was a song, उसके बाद I N G है, ये by whom was a song being sung हो जाएगा, भी थ्री होता है। उसके बाद इन द क्लास हो गया, अर्थात बाय हुम वाज या वेयर प्लस न्यू सब्जेक्ट। अगर इसमें कहीं नॉट होता तो हम वाज के बाद नॉट लगा, नहीं, ये सॉन्ग के बाद नॉट लगा देते, नॉट उसको बीइंग लिखते, उसके बाद मेन वर्ब का बाकी जस का तस। ठीक, जैसे एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, नीचे नीचे इसका by whom was were new subject not plus being plus main. जैसे who was doing his work, who was doing his work, जिसका हो जाएगा बाय हुम वाज, his work being done. ये तो at the house, in the morning, तो हम इसको लास्ट में लिख देते हैं by whom was his work being done. Done done. तो अब बोलिए इंटरोगेटिव का बन जाएगा, कोई दिक्कत? चलिए हम आपको कुछ ऐसे एग्जाम्पल बता देते हैं जिसमें डबल ऑब्जेक्ट के रूप में सेंटेंस दिया गया हो। किस रूप में दिया गया हो? Double object. Double object कैसा सेंटेंस हो सकता है तो देखा जाए ध्यान से। हम एक सेंटेंस लिख रहे हैं, हम एक सेंटेंस लिखे my teacher was, my teacher was, my teacher was telling me story in the class. ध्यान से यही sentence, my teacher was telling me a story in the class. यहाँ पर जब भी रहेगा क्रिया के बाद तो कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव केस ही रहेगा। मी हो गया, हिम हो गया, हर हो गया। He was asking me a question, my teacher was teaching me English, और अदर वर्ड जो भी है तो ये तो लास्ट में रहेगा। इसको हम दो तरीका से बना सकते हैं, एक के लिए कर्ता मी बनेगा और एक के लिए कर्ता ए स्टोरी बनेगा। दोनों में अंतर क्या है, बारीकी अंतर ध्यान से देखिए। अगर हम मी से बनाएंगे तो पहला रूल मी का हो जाएगा आई, आई के साथ was, I was being told, ये जस का तस क्या ए स्टोरी, ये हो गया I was being told a story in the class, या इसे भी लिख सकते हैं by my teacher in the class. बोलिए क्या कोई दिक्कत है? अर्थात I was being told a story by my teacher in the class बन जाएगा, कोई दिक्कत? ये अगर हम ए स्टोरी से बनाते हैं तो अगर ए स्टोरी से बनाएंगे तो बनेगा ए स्टोरी वाज बीइंग, यहां पर कहना बीइंग टोल्ड टू मी करना पड़ेगा, उसके बाद by my teacher, by my teacher in the class. बोलिए कोई दिक्कत? तो ये है डबल ऑब्जेक्ट का नियम, कुछ नहीं करना है, ये न्यू सब्जेक्ट, ये न्यू सब्जेक्ट, आप आई से बनाएंगे तो इस तरह से लेकर चलेंगे, ए स्टोरी से बनाएंगे तो इस तरह से लेकर चलेंगे। इसके अलावा अगर sentence nobody, no one, none हो तो नॉट को लिखेंगे। अगर किसी भी सब्जेक्ट सेंटेंस का कर्ता anybody, nobody, no one, someone, everyone हो तो इसको बाई के बाद नहीं लिखा है, तो इसको आपको हमने क्लियर पढ़ा दिया है, ठीक। तो इसी के साथ हम प्रेजेंट पास्ट कंटिन्यूअस का PASSIVE VOICE पूरी तरह समाप्त करते हैं। ओके, लास्ट में आपको वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। और यदि पहली बार हमारे चैनल पर स्टडी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। उसके साथ साथ आपको ये क्लास कैसा लगा या कुछ सुझाव सजेशन होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks to all of you. Last में बोलेंगे, घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। That's last. जय हिंद, जय भारत। बंद कर रहे हैं।